हे गाइस नमस्कार, आप लोगों का Top Ten Classes के प्यारे से यूट्यूब पे स्वागत है। गाइस आज की क्लास में हम लोग बात करने वाले हैं कक्षा 10 की गणित की प्रश्नावली 12.3 की। प्यारे बच्चों आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे प्रश्नावली 12.3 में जितने भी सभी सवाल हैं, प्रयास करेंगे कि सभी सवालों को हम लोग खत्म कर दें एक ही वीडियो में। तो प्यारे बच्चों चलिए क्लास को स्टार्ट कर लेते हैं। स्टार्ट करने से पहले आप चैनल पर नए आए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। प्यारे बच्चों वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करके दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलिए। चलिए क्लास को स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहला सवाल आपके व्हाइट बोर्ड पे दिखाई पड़ रहा होगा, क्या कर रहा है कि ये कोई एक चित्र बनाया गया है, ये कोई एक गोला है, गोले का कोई व्यास है जो कि क्यू आर है। गोले का व्यास क्या है प्यारे बच्चों, क्यू आर है, और उसमें एक त्रिभुज बनाई गई है और साथ में कह रहा है कि इस छायांकित भाग का क्षेत्रफल ज्ञात, छायांकित भाग का क्या ज्ञात करना, क्षेत्र। प्यारे बच्चों ये जो चैप्टर है वो सबसे सरल माना जाता है, इस बात को ध्यान दीजिएगा। छायांकित भाग का क्षेत्रफल आप कैसे ज्ञात करोगे सोचो जरा। छायांकित भाग आपका यही है, यही भाग छायांकित है ना, इसी का क्षेत्रफल ज्ञात करना है। इसको ज्ञात करने के लिए पहले हम अर्धवृत्त का निकालेंगे, आधे वृत्त का निकालेंगे। आधे वृत्त में से ये त्रिभुज काट कर बाहर कर दें, आधे वृत्त में से त्रिभुज को काट के बाहर कर दें तो छायांकित भाग बच जाएगा या नहीं बचेगा? बचेगा ना। तो बस वही फंडा अपनाएंगे हम लोग बस। तो भैया उसको लगाने से पहले प्यारे बच्चों हमको इसकी त्रिज्या चाहिए, इसकी क्या चाहिए, त्रिज्या। तो त्रिज्या निकालने के लिए हमारे पास पी क्यू, पी क्यू अर्थात यहां से लेके यहां तक की जो वैल्यू है वो 24 दिया है, और पी आर, पी आर कितना दिया है प्यारे बच्चों, 7 सेंटीमीटर दिया। तो हमको ये चाहिए। तो यहां पर ध्यान से देखिए तो यहां 90 अंश का कोण बन रहा है, तो ये क्या हो जाएगा आपका कर्ण, ये आपका लंब, ये आपका आधार। तो पाइथागोरस प्रमेय से हम वो व्यास निकालेंगे पहले, तब मुझे त्रिज्या मिलेगी। तो क्या लिखेंगे प्यारे बच्चों, त्रिभुज पी क्यू, त्रिभुज पी क्यू आर में पाइथागोरस, पाइथागोरस प्रमेय क्या कहता है, कर्ण का वर्ग, कर्ण कौन है, क्यू आर, क्यू आर का वर्ग बराबर लंब का वर्ग, लंब कौन है, पी क्यू का वर्ग प्लस आधार, आधार कौन है, पी आर का वर्ग हो जाएगा। पी क्यू की वैल्यू कितनी है, 24, इसका वर्ग कर देते हैं, plus P R, P R कितना है प्यारे बच्चों, 7, 24 का वर्ग करेंगे तो 576 और 7 का वर्ग करेंगे तो उन जोड़ देंगे तो 625 आएगा। ये क्यू आर का वर्ग आया है। अब मुझे अगर इस यहां से स्क्वायर केवल क्यू आर ज्ञात करना है तो इधर हम स्क्वायर रूट लगा देते हैं 625, ये बाहर आ जाएगा प्यारे बच्चों तो 25 हो जाएगा, इसका वर्गमूल आएगा 25, स्क्वायर रूट आएगा। अब क्यू आर की वैल्यू मिल गई तो हम त्रिज्या की वैल्यू निकाल सकते हैं। त्रिज्या हम आराम से ज्ञात करेंगे क्योंकि जो त्रिज्या होती है वो व्यास का क्या होता है, आधा होता है। तो वृत्त की त्रिज्या, वृत्त की त्रिज्या। तो प्यारे बच्चों वृत्त की जो त्रिज्या होगी वो क्या होगी, ओ क्यू, क्या है ओ क्यू बराबर होगा क्यू से लेके आर, यानी क्यू आर बटे दो। क्यू आर की वैल्यू कितनी है 25 है और बटे कितना हो जाएगा दो, अर्थात वृत्त की त्रिज्या आ गई 25 बटे दो। अब हमको छायांकित भाग का क्षेत्रफल निकालना है, तो चलिए आराम से देखिएगा, जो चित्र है बस उसी को ध्यान दीजिए। छायांकित भाग का, छायांकित भाग का क्षेत्रफल, तो छायांकित भाग का क्षेत्रफल का फार्मूला क्या होता है प्यारे बच्चों, ध्यान से देखिएगा, हमको फार्मूला बनाना। पहले मुझे अर्धवृत्त का क्षेत्रफल निकालना है, तो लिखेंगे अर्धवृत्त का क्षेत्रफल, अर्धवृत्त का क्षेत्रफल, ठीक, माइनस त्रिभुज पी क्यू आर का क्षेत्रफल, त्रिभुज पी क्यू आर का क्षेत्रफल। अब चलिए ध्यान से, अर्धवृत्त का क्षेत्रफल पूरे वृत्त का होता है पाई आर स्क्वायर और अर्धवृत्त का हो जाएगा पाई आर स्क्वायर बटे दो माइनस त्रिभुज का होता है एक बटे दो गुणे आधार गुणे ऊंचाई। चलिए ध्यान से देखिए, अब पाई का मान बाईस बटे कितना होता है सात, आर, आर का मान कितना है प्यारे बच्चों, देखिए यहां आपने निकाला पच्चीस बटे दो, तो पच्चीस बटे दो का स्क्वायर और ये बटे दो आपका पहले से है, ठीक, ध्यान से देखिए। अब आगे क्या करना, माइनस एक बटे दो आधार, त्रिभुज का आधार यहां पर है, देखिए सात है, और ऊंचाई यहां से लेके यहां तक की ऊंचाई कितनी है चौबीस है, ठीक, दो एक के दो, बारह दूनी चौबीस, इधर बारह आ गए प्यारे बच्चों, ध्यान से देखिएगा। अब आगे क्या कर रहा है, अगला क्या है, कुछ कैंसिल हो जाएगा, ग्यारह दूनी बाईस हो जाएगा यहां से, ठीक, पच्चीस का गुणा पच्चीस बार दो बार करेंगे तो पच्चीस पच्चीस में कितना हो जाएगा छह सौ पच्चीस, तो ग्यारह गुणे छह सौ पच्चीस, नीचे दो का गुणा दो बार कर देंगे तो चार आ जाएगा, सात गुणे आ जाएगा चार, और यहाँ माइनस बारह सते कितना हो जाएगा प्यारे बच्चों चौरासी बटे एक, सात चौके अट्ठाईस, ग्यारह पच्चे पचपन, ग्यारह दूनी बाईस, पांच सत्ताईस, ग्यारह छक्का छाछठ, छाछठ दो अड़सठ बटे अट्ठाईस माइनस चौरासी बटे एक, ठीक। क्या करते हैं, लसप लेके हल कर देते हैं प्यारे बच्चों। अट्ठाईस एक का लसप लेंगे अट्ठाईस आएगा, अट्ठाईस का गुणा यहाँ कर दीजिए अड़सठ पचहत्तर माइनस अट्ठाईस का गुणा यहाँ करेंगे प्यारे बच्चों तो अट्ठाईस गुणे चौरासी कर लीजिए कैलकुलेशन में, अट्ठाईस गुणे जब चौरासी करेंगे तो तेईस बावन आएगा, कितना आएगा तेईस बावन। इनमें से इनको हम माइनस कर देते हैं प्यारे बच्चों, इनमें से इनको माइनस कर देंगे तो पैंतालीस तेईस आ जाएगा, कितना आ जाएगा पैंतालीस तेईस बटे कितना अट्ठाईस, यही आएगा प्यारे बच्चों छायांकित भाग का क्षेत्रफल।
प्रश्न नंबर दो में क्या करना है कि दी गई आकृति में छायांकित भाग का क्षेत्रफल ज्ञात करना है। तो प्यारे बच्चों अभी आप लोग सोच रहे होंगे कि यार आकृति में तो छायांकित भाग किया ही नहीं है, तो किसका ज्ञात करेंगे प्यारे बच्चों? तो ध्यान से देखिए, ये आपकी छायांकित भाग है, ठीक, ये आपका छायांकित भाग है ना। तो छायांकित भाग का क्या करना है, क्षेत्रफल ज्ञात करना है। आगे और कुछ चीजें दे रहे हैं, कह रहे हैं यदि केंद्र ओ वाले दो सकेंद्री वृत्त, सकेंद्री वृत्त का मतलब होता है कि ऐसे दो वृत्त जिनका केंद्र क्या है, समान है, वो सकेंद्री वृत्त होता है, ठीक। वृत्त जिनकी त्रिज्याएं सात और चौदह सेंटीमीटर है, सात सेंटीमीटर और चौदह सेंटीमीटर, यानी कहने का मतलब है प्यारे बच्चों कि एक छोटे वाले की जो त्रिज्या है वो सात है और बड़े वाले की जो त्रिज्या है प्यारे बच्चों वो चौदह है। तो मान लेते हैं छोटे वाले वृत्त की त्रिज्या आर वन मान लेते हैं, छोटे वृत्त की त्रिज्या आर वन इक्वल टू कितना है, सात सेंटीमीटर। बड़े वृत्त की त्रिज्या, बड़े वृत्त की त्रिज्या are to कितना है, चौदह सेंटीमीटर, ठीक। और जो कोण दिया है एंगल बी ओ सी बराबर कितना है, चालीस है। तो क्या कर रहा है, छायांकित भाग का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। तो प्यारे बच्चों देखिए, ये एक त्रिज्यखंड नुमा छाया बना है, त्रिज्यखंड नुमा आकृति बनी है। तो छायांकित भाग का क्षेत्रफल कैसे निकलेगा, एक बार अगर हम बड़े वाले खंड का निकाल लें और छोटे वाले खंड का, तो बड़े वाले खंड में से छोटे वाले खंड के क्षेत्रफल को घटा देते हैं तो हमको मिल जाएगा प्यारे बच्चों। तो ध्यान से देखिएगा क्या लिखेंगे, बी ओ सी, त्रिज्यखंड बी ओ सी का क्षेत्रफल। तो पहले लिखेंगे छायांकित भाग का क्षेत्रफल, छायांकित भाग का क्षेत्रफल बराबर क्या हो जाएगा, त्रिज्यखंड बी ओ सी, या ऐसे लिख दें बड़े त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल, बड़े त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल माइनस छोटे त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल। चलिए ध्यान से देखिए, बड़ा त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल का फॉर्मूला क्या होता है प्यारे बच्चों, थीटा बटे तीन सौ साठ पाई आर स्क्वायर, यहां कौन है, बड़े वाला कौन है, are to है, तो पाई are to का स्क्वायर माइनस फिर अगले का क्या होगा, थीटा बटे तीन सौ साठ पाई आर वन का स्क्वायर हो जाएगा, ठीक। अब देखिए थीटा बटे तीन सौ साठ पाई, थीटा बटे तीन सौ साठ पाई कॉमन है, इनको हम कॉमन लेते हैं। थीटा बटे तीन सौ साठ पाई कॉमन ले लेंगे तो क्या बचेगा, are to का स्क्वायर माइनस क्या बचेगा, आर वन का स्क्वायर, ठीक। ध्यान देखिए A square minus B square का फॉर्मूला जो कि होता है A plus B A minus B, तो आप वैसे लगा लीजिए चाहे वैल्यू रख दीजिए। थीटा की वैल्यू कितनी है प्यारे बच्चों, चालीस है बटे कितना तीन सौ साठ, पाई का मान बाईस बटे सात, are to का मान कितना है चौदह है, तो चौदह का स्क्वायर माइनस आर वन कितना है प्यारे बच्चों, सात का वर्ग। चलिए ध्यान से देखिए, चालीस के चालीस नवैया तीन सौ साठ, तो एक बटे नौ गुणे बाईस बटे सात गुणे चौदह का वर्ग करेंगे तो एक सौ छियानवे और सात का वर्ग करेंगे तो उनचास, घटा देते हैं तो एक बटे नौ गुणे बाईस बटे सात गुणे सोलह में से नौ घटाएंगे तो सात आएगा प्यारे बच्चों, और यहां बचेगा आठ में से चार घटाएंगे तो चार ए, ठीक एक सौ सैतालीस आ जाएगा। कटाइए सात इक्के सात, सात दूनी चौदह, यहाँ सात इक्के सात इक्कीस, यानी सात से कट गया, ठीक। अब तीन त्रिका नौ, तीन सते इक्कीस, ठीक, तो बाईस सते एक सौ चौवन बटे तीन सेमी वर्ग। तो इस प्रकार प्यारे बच्चों छायांकित भाग का जो क्षेत्रफल होता है वो एक सौ चौवन बटे तीन सेमी वर्ग आता है प्यारे बच्चों। केवल आपको ध्यान से देखना है कि बड़े वाले क्षेत्रफल में से छोटे वाले क्षेत्रफल को घटाना था, बस। ये रहा आपका दूसरा नंबर प्रश्न। आप तो प्यारे बच्चों आपका जो तीसरा नंबर प्रश्न है वो क्या कर रहा है, दी गई आकृति में छायांकित भाग का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। तो छायांकित भाग का क्षेत्रफल ये जो प्यारे बच्चों इसका ज्ञात करना है। आगे कर रहा है एबीसीडी भुजा का, एबीसीडी भुजा चौदह सेंटीमीटर का एक वर्ग है, यानी ये जो एबीसीडी आपका बना है ये चौदह सेंटीमीटर का क्या है, एक वर्ग है, ठीक, चौदह सेंटीमीटर का क्या है, एक वर्ग है। और एपीपी और बीपीसी दो अर्धवृत्त हैं, एपीपी, एपीडी और बीपीसी दोनों क्या है, अर्धवृत्त हैं। तो प्यारे बच्चों ध्यान से देखना कि अगर मुझे छायांकित भाग का क्षेत्रफल ज्ञात करना है, सोचो जरा सा, तो छायांकित भाग का क्षेत्रफल कैसे ज्ञात होगा? मुझे क्या करना है, पहले वर्ग का क्षेत्रफल निकालना पड़ेगा। पूरे वर्ग में से दो ठो अर्धवृत्त काट के बाहर कर दें, पूरे वर्ग में से दो अर्धवृत्त क्षेत्रफल काट के बाहर कर दें प्यारे बच्चों, तो हमारे पास केवल यही बचेगा। तो वही चीज हम क्या करते हैं, लिखते हैं। तो सबसे पहले वर्ग की भुजा, वर्ग की भुजा कितना दिया है प्यारे बच्चों? चौदह सेंटीमीटर। ठीक, इतना हो गया। आगे आगे अब हमको अर्धवृत्त की त्रिज्या चाहिए। किसकी चाहिए प्यारे बच्चों? अर्धवृत्त की त्रिज्या। अर्धवृत्त की त्रिज्या, अर्धवृत्त की त्रिज्या होगी प्यारे बच्चों यही, यहां से लेके यहां तक की दूरी आधा, तो चौदह का आधा क्या हो जाएगा? सात। तो वर्ग की भुजा बटे दो, वर्ग की भुजा बटे दो, ठीक, वर्ग की भुजा कितनी है? चौदह बटे दो कर देंगे तो सात आ जाएगा। ठीक, ये त्रिज्या आ गई। अब हम सवाल पे चलते हैं। क्या कर रहा था? छायांकित भाग का क्षेत्रफल। क्या बोला प्यारे बच्चों? छायांकित भाग का क्षेत्रफल। तो छायांकित भाग का क्षेत्रफल क्या होगा? ध्यान से देखिए चित्र को। वर्ग, वर्ग का क्षेत्रफल, तो वर्ग का क्षेत्रफल लिखेंगे। किसका लिखेंगे प्यारे बच्चों? वर्ग का क्षेत्रफल। वर्ग के क्षेत्रफल में से कि, किसको काट के बाहर करेंगे प्यारे बच्चों? किसको काट के बाहर कर रहे हैं? दो अर्धवृत्त, दो गुणे अर्धवृत्त का क्षेत्रफल। चलिए ध्यान से, वर्ग का क्षेत्रफल होता है भुजा का वर्ग, क्या होता है? भुजा का वर्ग माइनस अर्धवृत्त का होता है पाई आर स्क्वायर बटे दो, दो से दो कैंसिल होगा। भुजा कितना है प्यारे बच्चों? चौदह, तो चौदह का वर्ग माइनस पाई, पाई का मान बाईस बटे सात और त्रिज्या कितनी आई है? सात, तो सात गुणे सात, सात से सात कैंसिल, चौदह का वर्ग करेंगे तो एक सौ छियानवे और बाईस सत्ते एक सौ चौवन घटा दीजिए तो छह में से चार माइनस करेंगे दो, नौ में से पांच माइनस करेंगे चार, कितना आ जाएगा प्यारे बच्चों? बयालीस सेंटीमीटर वर्ग। कितना आ जाएगा? छायांकित भाग का क्षेत्रफल क्या मिल गया प्यारे बच्चों? बयालीस सेंटीमीटर स्क्वायर। इस प्रकार आपका प्रश्न नंबर तीन कंप्लीट होता है। आप इसका एक स्क्रीनशॉट लीजिए, फिर हम बात कर। तो प्यारे बच्चों प्रश्न नंबर चार क्या कह रहा है, ध्यान से सुनिएगा। कह रहा है कि दी गई आकृति में छायांकित भाग का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। तो प्यारे बच्चों छायांकित सभी जगह है, मतलब कहीं भी कुछ भी घटाना उठाना नहीं है, कहीं खाली नहीं है। छायांकित में क्या क्या आ रहे हैं? एक आपका ये दीर्घ, न तो हम इसे अर्धवृत्त कह सकते हैं, न तो हम इसे त्रिज्यखंड कह सकते हैं, बल्कि पहले ही चैप्टर में हमने पढ़ा है इसे हम कहते हैं दीर्घ वृत्त, दीर्घ त्रिज्यखंड। क्या कहते हैं प्यारे बच्चों? ये आपका दीर्घ त्रिज्यखंड है। क्या है? दीर्घ त्रिज्यखंड। अब पहला इसमें ये आ गया, और ये आपके प्रश्न में खुद बोला है कि ये समबाहु त्रिभुज है। कौन सा त्रिभुज है? समबाहु त्रिभुज का मतलब होता है वे त्रिभुज जिसकी सभी भुजाएं क्या होती हैं? समान होती हैं, वो समबाहु त्रिभुज कहलाते हैं प्यारे बच्चों। और जिसका प्रत्येक कोण कितना होता है? साठ अंश होता है।
ठीक, आगे क्या कर रहा है प्यारे बच्चों, प्रत्येक कोण क्या होते हैं, 60 अंश होते हैं और जिसकी भुजाएं जो है 12 सेंटीमीटर दी गई है। आपसे पूछा है छायांकित भाग का क्षेत्रफल, तो छायांकित भाग में आपका समबाहु भी आएगा और दीर्घ त्रिज्यखंड भी आएगा। तो हम यहां पर लिखेंगे प्यारे बच्चों, आपको दिया क्या है, समबाहु त्रिभुज की भुजा दी गई है, समबाहु त्रिभुज की भुजा कितना है, चौदह बारह है, बारह सेंटीमीटर। ठीक, अब आगे ध्यान से देखिएगा, पूरा यहां से लेके यहां तक पूरा एंगल, यहां से लेके यहां तक का पूरा एंगल 360 होता है, 60 ये है तो बचा हुआ पूरा यहां से लेके यहां तक का जो एंगल होगा वो कितना होगा, 300। कितना होगा प्यारे बच्चों, 300। तो आप इस बात को ध्यान दीजिएगा। तो अब हम लिख रहे हैं छायांकित भाग का क्षेत्रफल, छायांकित भाग का क्षेत्रफल, छायांकित भाग का क्षेत्रफल। तो फार्मूला क्या होगा छायांकित भाग में, सबसे पहला आएगा दीर्घ त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल प्लस समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल। चलिए अब देखिए, दीर्घ त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल का फार्मूला होता है थीटा बटे 360 गुणे पाई आर स्क्वायर प्लस समबाहु त्रिभुज का होता है अंडर रूट तीन बटे चार गुणे भुजा का वर्ग। चलिए वैल्यू रखते हैं, थीटा का मान कितना है प्यारे बच्चों, 300, ये 360, जीरो से जीरो कैंसिल, पाई का मान बाईस बटे सात, आर, आर कितना है प्यारे बच्चों, छह गुणे छह प्लस अंडर रूट तीन बटे चार भुजा, भुजा कितना है प्यारे बच्चों, बारह, तो बारह गुणे बारह कर दिए। ठीक, ध्यान से देखिएगा। अब क्या है, कुछ कटेंगे, जैसे कि छह पंचे तीस, छह छक्के छत्तीस, ठीक कट गए, ये वाला छह इस छह को काट देगा। ठीक प्यारे बच्चों, तो अब क्या बचा, बाईस पंचे एक सौ दस और गुणे क्या है वहां छह है, बटे कितना है सात, प्लस उधर अंडर रूट तीन, चार त्याई बारह, बारह त्याई छत्तीस, तो छत्तीस। ठीक, छह का गुणा कर दे तो छह जीरो में जीरो, छह एक के छह, छह एक के छह बटे सात प्लस छत्तीस अंडर रूट तीन, छत्तीस अंडर रूट तीन। आप यहां पर भी आंसर छोड़ सकते हैं, छायांकित भाग का जो क्षेत्रफल है आप यहां पर भी अपने आंसर को छोड़ सकते हैं, या तो आप इनको भाग दीजिए और भाग देने के बाद यहां अंडर रूट तीन का मान रखिए, एक दशमलव सात तीन दो गुणा कर कर जोड़ दीजिए, तब जो आंसर आएगा वो भी आपका क्या है प्यारे बच्चों, करेक्ट आंसर है, या तो आप यहां पर ही छोड़ दीजिए। इस प्रकार आपका चौथा नंबर भी प्रश्न क्या, तो प्यारे बच्चों आपसे पांचवें प्रश्न में क्या कह रहा है कि भुजा चार सेंटीमीटर वाला वर्ग, यानी ये एक चार सेंटीमीटर का वर्ग है, ये प्यारे बच्चों चार सेंटीमीटर भुजा का ए बी सी डी कोई एक वर्ग है, ठीक। आगे कर रहा इसमें से एक सेंटीमीटर त्रिज्या वाले वृत्त के एक वृत्त का एक चतुर्थांश काटा गया है, वो भी प्यारे बच्चों प्रत्येक कोने से, प्रत्येक कोने से एक सेंटीमीटर त्रिज्या वाला, एक सेंटीमीटर त्रिज्या वाला, एक सेंटीमीटर त्रिज्या वाला प्रत्येक कोने से चार चतुर्थांश काट लिए गए हैं। आगे क्या कर रहा है प्यारे बच्चों, तथा बीच में दो सेंटीमीटर व्यास का एक गोला भी काट, एक वृत्त भी काटा गया है, दो सेंटीमीटर व्यास का एक वृत्त भी काटा गया है। तो आगे करा वर्ग के शेष भाग का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। तो प्यारे बच्चों वर्ग का शेष भाग ये छायांकित किया गया है, ये जो छायांकित किया गया भाग है वही वर्ग का शेष भाग भी होगा। तो प्यारे बच्चों बिल्कुल हम आसान तरीके से सवाल को सॉल्व करेंगे, ध्यान से देखिए क्या करा आपसे, क्या कहा, वर्ग के शेष भाग। तो वर्ग के शेष भाग का क्षेत्रफल कैसे निकलेगा, पूरे वर्ग में से इस वृत्त को और इस चतुर्थांश को हम घटा देते हैं तो हमको शेष भागों का क्षेत्रफल मिल जाएगा, मिलेगा ना। तो बस यही करना है, वर्ग के शेष भाग का क्षेत्रफल बराबर क्या हो जाएगा, वर्ग का क्षेत्रफल क्या होगा प्यारे बच्चों, वर्ग का क्षेत्रफल माइनस, माइनस क्या होगा, चारों चतुर्थांश का क्षेत्रफल, चार चतुर्थांश का क्षेत्रफल प्लस वृत्त का क्षेत्रफल।
वृत्त का क्षेत्रफल। चलिए रखते हैं फार्मूला। वर्ग का क्षेत्रफल का फार्मूला होता है भुजा का वर्ग माइनस चार चतुर्थांश का होता है एक बटे चार पाई आर स्क्वायर, ठीक, वृत्त का होता है पाई आर स्क्वायर, ठीक, ध्यान से। अब ये ये क्या हो जाएगा कैंसिल, इतनी बात आप समझिए, pi r square pi r square जोड़ के हो जाएगा टू पाई आर स्क्वायर, तो ये हो जाएगा भुजा का वर्ग और minus two pi r square. चलिए वैल्यू रखते हैं, भुजा कितना है, वर्ग की भुजा है चार का वर्ग माइनस टू पाई का मान बाईस बटे सात आर, आर कितना है प्यारे बच्चों, यहां एक है, आर कितना है एक, तो एक का वर्ग कर देंगे। ध्यान से देखिए, तो सोलह माइनस बाईस दूनी चौवालीस बटे सात हो जाएगा, ठीक। लसा पर ले ले प्यारे बच्चों, तो सोलह सत्ते एक सौ बारह माइनस चौवालीस, ठीक, बटे कितना हो जाएगा सात। घटा देते हैं तो घटाएंगे तो लगभग एक सौ बारह में से चार घटाएंगे कितना आएगा प्यारे बच्चों आठ, और यहाँ कितना बचेगा दस, दस में से चार घटा देंगे छह, ठीक, कितना आ जाएगा अड़सठ, कितना आएगा अड़सठ बटे सात सेमी वर्ग। इस प्रकार आपका जो वर्ग का शेष भाग बचा हुआ था वो आपका ये आ जाएगा प्यारे बच्चों अड़सठ बटे सात सेमी स्क्वायर। आप चाहो तो इसका एक स्क्रीनशॉट लीजिए, फिर हम बातें करते हैं अगले प्रश्न की, प्रश्न नंबर छह की। तो गाइस छठा प्रश्न क्या कर रहा है, एक वृत्ताकार मेजपोश जिसकी त्रिज्या 32 सेंटीमीटर है, बीच में एक समबाहु त्रिभुज एबीसी को छोड़ते हुए डिजाइन बना हुआ है जैसा कि आकृति में दिखाया गया है। प्यारे बच्चों ये देखिए, एक वृत्ताकार मेजपोश है, आगे कह रहा है जिसकी त्रिज्या, यानी जिसकी त्रिज्या जो है 32 सेंटीमीटर है प्यारे बच्चों, यहां से लेके इसकी जो त्रिज्या है वो त्रिज्या कितनी है 32 सेंटीमीटर, ठीक। आगे कह रहा है जिसकी त्रिज्या कितनी है 32 सेंटीमीटर है, एक समबाहु त्रिभुज एबीसी को छोड़ते हुए इस पे एक डिजाइन बनाई गई है जैसा कि आकृति में दिखाई पड़ रहा है, तो इस छायांकित डिजाइन का क्षेत्रफल, प्यारे बच्चों इस छायांकित डिजाइन का क्षेत्रफल ज्ञात करना है। तो सोचिए जरा सा कि छायांकित डिजाइन का क्षेत्रफल आपको कैसे पता चलेगा, सोच लीजिए जरा सा। अब छायांकित डिजाइन का क्षेत्रफल आप कैसे ज्ञात करोगे जानते हैं, इसमें आपका सबसे पहला प्रोसेस ये होगा कि हम पहले वृत्ताकार मेजपोश का क्षेत्रफल निकाल लें और उसी में से ये समबाहु त्रिभुज को घटा दें। वृत्ताकार मेजपोश में से समबाहु त्रिभुज को घटा दे तो हमको छायांकित डिजाइन का क्षेत्रफल मिल जाएगा, ठीक। तो उससे पहले प्यारे बच्चों हम मान लेते हैं कि इसका जो केंद्र है वो ओ है, ओ से हम एक लंब खींचते हैं जो कि जहां कहां पर काटती है यम पर, ओ से एक लंब खींच देते हैं जो कि कहां प्रतिच्छेद करती है यम पर प्रतिच्छेद करती है, ठीक। अब ध्यान से देखिए, ठीक, आगे अब त्रिभुज ओ एम बी, त्रिभुज बी एम ओ में ध्यान से देखिएगा, त्रिभुज बी एम ओ में, ठीक। अब सोचिए समबाहु त्रिभुज का प्रत्येक कोण 60 अंश का होता है, तो ये 60, ये भी 60, तो 60 का डिवाइड हो जाएगा, ये 30 हो जाएगा, ये भी 30 हो जाएगा। यही सेम प्रोसेस यहां पर भी होगा, यहां भी 30 होगा, यहां भी 30 होगा। तो कॉस 30 यानी कॉस थीटा बराबर होता है आधार बटे कर्ण। प्यारे बच्चों इनकी जरूरत क्यों पड़ रही, क्योंकि मुझे समबाहु त्रिभुज की क्षेत्रफल निकालने के लिए मुझे भुजा की जरूरत पड़ेगी, भुजा बीसी। अगर हम बीएम निकाल लेते हैं तो बीएम का दुगना क्या हो जाएगा, बीसी हो जाएगा, हम आराम से निकाल लेंगे प्यारे बच्चों। भुजा निकालने के लिए हमको ये प्रोसेस करना पड़ रहा है। तो आधार कितना है यहाँ, आधार आपका बीएम है, कितना है, बीएम है, और कर्ण कौन है प्यारे बच्चों, बीओ है, कितना है, बीओ है। कॉस थीटा, थीटा के स्थान पे 30 अंश है, कॉस 30 अंश का मान कितना होता है, अंडर रूट तीन बटे दो होता है, बराबर बीएम, बीएम नहीं पता है परंतु बीओ पता है, कितना प्यारे बच्चों, 32, कितना है, 32 है, ठीक। क्रॉस मल्टीप्लाई कर दे तो टू बी एम बराबर बत्तीस अंडर रूट तीन, ठीक। अब ध्यान से देखिएगा प्यारे बच्चों, यहां पर आपको समझना केवल बस, अब आपको क्या कर रहा है कि अगर हम उठा के इधर कर दें, इनको, इनको उठा के इधर कर दे तो क्या आ जाएगा, बी एम इक्वल टू दो एक के दो, सोलह दूनी बत्तीस, तो सोलह अंडर रूट तीन आ जाएगा, ठीक। हमको बीसी चाहिए, क्या चाहिए, बीसी। तो बीसी निकालने के लिए बीसी चित्र से देखिए तो बीएम के दुगना है, तो बीसी बराबर है दो गुणे बीएम, ठीक। दो गुणे बीएम का मान कितना है, सोलह अंडर रूट तीन, कर देंगे तो बत्तीस अंडर रूट तीन आ जाएगा। ये जैसे ही आप बीसी निकाल लिए, अब आप आ जाइए प्रश्न के अनुसार क्या पूछ रहा है, छायांकित डिजाइन का क्षेत्रफल। बिल्कुल आसान तरीके से हम निकालेंगे प्यारे बच्चों, छायांकित डिजाइन का क्षेत्रफल। तो छायांकित डिजाइन का क्षेत्रफल का फॉर्मूला क्या होता है प्यारे बच्चों, ध्यान से देखिए, वृत्ताकार मेजपोश का क्षेत्रफल माइनस समबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल।
ध्यान से देखिए, अब वृत्ताकार मेजपोश का क्षेत्रफल का फॉर्मूला होता है पाई आर स्क्वायर, समबाहु त्रिभुज का होता है अंडर रूट तीन बटे चार गुणे भुजा का वर्ग। ठीक, चलिए पाई का मान बाईस बटे सात आर, यानी आर है वृत्ताकार मेजपोश की त्रिज्या, त्रिज्या कितनी है प्यारे बच्चों, बत्तीस गुणे बत्तीस माइनस अंडर रूट तीन बटे चार गुणे भुजा, भुजा कितना है प्यारे बच्चों, बत्तीस अंडर रूट तीन का वर्ग। चलिए हल करते हैं, तो बाईस गुणे बत्तीस गुणे बत्तीस बटे कितना सात माइनस अंडर रूट तीन बटे चार गुणे बत्तीस का गुणा दो बार करेंगे, बत्तीस गुणे बत्तीस और अंडर रूट तीन का गुणा दो बार जब कर देंगे तो तीन आ जाएगा प्यारे बच्चों। ठीक, अब हम क्या करते हैं, चार अठे क्या कर दें, बत्तीस कर दें। अब गुणा कर देते हैं प्यारे बच्चों, गुणा करने के बाद जो आपका आएगा वही आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। तो ध्यान से देखिए, अब जब हम इनका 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 तीनों का गुणा करेंगे तो बाईस पांच सौ अट्ठाईस आएगा। कितना आएगा, बाईस पांच सौ अट्ठाईस। ठीक, बाईस पांच सौ अट्ठाईस बटे सात माइनस, और जब प्यारे बच्चों इनको इनसे गुणा करेंगे तीनों से तो सात सौ अड़सठ और करड़ी में कितना आएगा, तीन। यही प्यारे बच्चों आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। आप यहां पर भी छोड़ देते हैं तो आपका आंसर एकदम बिल्कुल करेक्ट है। तो इस प्रकार आपका छठवां नंबर कंप्लीट होता है। आप इसका एक स्क्रीनशॉट लीजिए, फिर हम बातें करते हैं प्रश्न नंबर। प्यारे बच्चों सातवां प्रश्न क्या कर रहा है, दी गई आकृति में एबीसीडी भुजा 14 सेंटीमीटर वाला एक वर्ग है, यानी ये जो है 14 सेंटीमीटर का प्यारे बच्चों एक वर्ग दिया गया है। आगे कह रहा है एबीसीडी को केंद्र मान के चार वृत्त इस प्रकार खींचे हैं कि प्रत्येक तीनों शेष वृत्त दो बाह्य वृत्तों को स्पर्श कर रहे हैं। तो इस प्रकार ये देखिए सभी वृत्त एक दूसरे को क्या कर रहे हैं, स्पर्श कर रहे हैं प्यारे बच्चों। आगे कर रहा है तो छायांकित भाग का क्षेत्रफल ज्ञात करना है। तो हम बिल्कुल आसान तरीके से ज्ञात कर लेंगे छायांकित भाग का क्षेत्रफल। तो पहले जो आपको दिया गया वो हम लिख दें, वर्ग की भुजा, वर्ग की भुजा कितनी है, चौदह सेंटीमीटर। तो वृत्त की त्रिज्या जो होगी वो कितनी होगी, वृत्त की त्रिज्या जो होगी वो वर्ग की भुजा बटे दो होगा। वर्ग की भुजा बटे दो, वर्ग की भुजा कितनी है, चौदह बटे दो कर दें तो कितना आ जाएगा, सात सेंटीमीटर। तो ये प्यारे बच्चों वृत्त की त्रिज्या आ जाएगी। क्या इतनी बात आपको क्लियर हो गई? अब आगे ध्यान से देखिए, आगे क्या कह रहा है, आपसे कह रहा है कि छायांकित भाग का क्षेत्रफल। तो बिल्कुल हम छायांकित भाग का क्षेत्रफल निकालेंगे।
छायांकित भाग का क्षेत्रफल। तो छायांकित भाग का क्षेत्रफल क्या हो जाएगा, इस वर्ग का क्षेत्रफल माइनस एक चतुर्थांश, दो चतुर्थांश, तीन, चार, माइनस चारों चतुर्थांश का क्षेत्रफल। ठीक, ध्यान से देखिए। अब वर्ग का क्षेत्रफल होता है भुजा का वर्ग, क्या होता है, भुजा का वर्ग। चारों चतुर्थांश यानी एक बटे चार, चार सॉरी तो चार, चारों मतलब चार का गुना गुणे एक चतुर्थांश का होता है एक बटे चार पाई आर स्क्वायर, चार से चार कैंसिल। भुजा कितना है प्यारे बच्चों, यहाँ वर्ग की भुजा चौदह है, माइनस पाई, पाई कितना है प्यारे बच्चों बाईस बटे सात, और आर, आर कितना है सात, सात गुणे सात, एक सात सात से कैंसिल, चौदह का वर्ग करेंगे एक सौ छियानवे और बाईस सत्ते कितना हो जाए एक सौ चौवन, घटा देंगे तो कितना हो जाएगा प्यारे बच्चों बयालीस सेंटीमीटर वर्ग। तो इस प्रकार छायांकित भाग का क्षेत्रफल निकल के आएगा। आप इसका एक स्क्रीनशॉट लीजिए, फिर हम बात करते हैं प्रश्न नंबर आठ की। तो गाइस आपका आठवां प्रश्न कह रहा है कि आकृति में एक दौड़ने का पथ दर्शाया गया है, ये दौड़ने का पथ दर्शाया गया है जिसके बाएं और दाएं सिरे के दोनों जो आकृति है वो अर्धवृत्ताकार, मतलब ये भी अर्धवृत्ताकार है वो भी अर्धवृत्ताकार है। ठीक, दोनों आंतरिक समांतर खंडों की लंबाई, मतलब आंतरिक समांतर खंडों की लंबाई 106 मीटर 106 मीटर है तथा बीच की दूरी 60 मीटर है और पथ की जो चौड़ाई है वो 10 मीटर है। तो पहला प्रश्न पूछा है पथ के आंतरिक किनारों के अनुदिश एक चक्कर लगाने में तय की गई दूरी। ध्यान से देखना, पथ के आंतरिक किनारे मतलब आप यहां से एक ये लड़का है ये दौड़ रहा है, ये आंतरिक किनारों के अनुदिश, इस किनारे के अनुदिश एक चक्कर लगाने में तय दूरी। तो सोचो एक चक्कर लगाने में तय दूरी कैसे होगी। इसमें सबसे पहले ये एक समांतर खंड आएगा, दूसरा ये आएगा समांतर खंड, साथ में ये वृत्त की परिधि, ये वृत्त की परिधि, मतलब चारों को जोड़ दे तो पथ के आंतरिक किनारों के अनुदिश तय की गई लंबाई मिल जाएगा। तो वही चीज लिखते हैं प्यारे बच्चों फर्स्ट नंबर में, पथ के आंतरिक किनारों के अनुदिश के अनुदिश तय की गई तय की गई पथ की लंबाई।
बराबर होगा दो समांतर खंडों की लंबाई, दो समांतर खंडों की लंबाई, ठीक, प्लस दो गुणे वृत्त, वृत्त की परिधि, दो गुणे वृत्त की अर्धवृत्त की परिधि, अर्धवृत्त है, अर्धवृत्त की परिधि। चलिए तो रखते हैं फार्मूला। दो समांतर अंतरखंड कितने हैं भैया, 106 और 106 प्लस दो गुणे अर्धवृत्त की परिधि होगी एक बटे दो इंटू टू पाई are, ठीक, टू से टू कैंसिल हो जाएगा, ये जोड़ेंगे तो 212 प्लस दो पाई का मान बाईस बटे सात और आर, आर कितना है प्यारे बच्चों, ध्यान से देखना है, केवल आपको आर समझना है कि आर कितना है, आंतरिक पथ की त्रिज्या कितनी है प्यारे बच्चों। तो देखिए ध्यान से, यहां पर प्यारे बच्चों ये चौड़ाई 60 दिया गया यहां से लेके यहां तक की, यानी जो त्रिज्या होगी वो त्रिज्या तो आपकी यही होगी, आधी ही होगी। तो आंतरिक पथ की त्रिज्या, आंतरिक पथ की जो त्रिज्या होगी, जो आर होगी, वो 60 नहीं बटे दो होगी, यानी 30 हो जाएगी। यानी प्यारे बच्चों यहां से लेके यहां तक की जो त्रिज्या है वो 30 है, 60 का आधा 30, ठीक प्यारे बच्चों ध्यान से, दो से दो कैंसिल हो जाएगा ना, ये आ जाएगा 212 और इनका गुणा कर देते हैं तो जीरो, छह दूनी बारह, छह दूनी बारह एक तेरह, ठीक, बटे कितना आ जाएगा 7। तो प्यारे बच्चों गुणा कर देते हैं तो सात दूनी चौदह, सात एक के सात एक आठ, सात दूनी चौदह प्लस तेरह सौ बीस बटे कितना हो जाएगा सात, जोड़ दीजिए तो चार आ जाएगा, आठ दो दस, चार तीन सात एक आठ, एक एक दो, अट्ठाईस सौ जीरो चार, अट्ठाईस जीरो चार बटे सात सेंटीमीटर नहीं मीटर। तो आंतरिक किनारों के अनुदिश अगर आप एक चक्कर लगाते हो तो आपको अट्ठाईस सौ चार बटे सात मीटर लंबाई दूरी तय करनी पड़ेगी। ये आपका फर्स्ट भाग है। इसी में आपका सेकंड भाग भी पूछा है। आइए सेकंड भाग को पढ़ते हैं, देखते हैं क्या कह रहा है प्यारे बच्चों। सेकंड भाग में कह रहा है कि वृत्ताकार यानी मिला जुला के सेकंड प्रश्न में पूछा है पथ का क्षेत्रफल, यानी प्यारे बच्चों ये जो ये वाला पूरा एरिया है, यहां से लेके यहां तक का जो एरिया है उसका क्षेत्रफल पूछा, पथ का क्षेत्रफल पूछा, पथ का क्षेत्रफल पूछा है। तो प्यारे बच्चों बिल्कुल आसान तरीके से हम निकालेंगे, बिल्कुल आसान तरीके से। अब क्या पूछा है, सेकंड पोर्शन में पूछा है वृत्ताकार या पथ का, तो वृत्ताकार ऐसे नहीं लिखते तो सही रहेगा, पथ का कुल क्षेत्रफल, पथ का कुल क्षेत्रफल। तो पथ का कुल क्षेत्रफल क्या होगा, चलिए ध्यान से देखिए चित्र में, एक ये होगा, ये पूरा यहां से लेके यहां तक आयतनुमा कर रहा है, यहां से लेके यहां तक क्या है प्यारे बच्चों, आयत है, एक आयत ये, एक आयत ये, तो दो हो जाएगा, दो गुणे आयत के आकार का क्षेत्रफल, आयतनुमा, आयतनुमा खंड का क्षेत्रफल प्लस क्या होगा, प्लस एक हो, ये अर्धवृत्त है, एक ये अर्धवृत्त है। तो ध्यान से देखिएगा प्यारे बच्चों, अर्धवृत्त ध्यान से देखिएगा, अर्धवृत्त में आपको एक बात ये ध्यान देना है कि ये आपका एक बाह्य वृत्त है, एक आंतरिक वृत्त है, तो हमको केवल इतना चाहिए, तो बाह्य वृत्त में से आंतरिक वृत्तों के क्षेत्रफल को हमको माइनस करना पड़ेगा, इस बात को ध्यान दीजिएगा। तो क्या लिखेंगे, दो वृत्ताकार, दो का गुणा कर दीजिए, दो गुणे वृत्त भागों का क्षेत्रफल, वृत्त भागों का क्षेत्रफल। चलिए ध्यान से देखिए, अब क्या लिखेंगे, दो गुणे आयतनुमा खंड, तो आयतनुमा खंड का फॉर्मूला होता है लंबाई गुणे चौड़ाई, ठीक, प्लस दो गुणे वृत्त के भागों का क्षेत्रफल। तो वृत्त में दो है, एक बाह्य वृत्त है, एक आंतरिक है। तो बाह्य वृत्त की त्रिज्या हम मान लेते हैं आर डैश, तो आर डैश का स्क्वायर और आंतरिक का मानते हैं आर, तो पाई आर स्क्वायर. चलिए वैल्यू रख देते हैं केवल बस। पाई दोनों में क्या है, कॉमन है प्यारे बच्चों, दो गुणे लंबाई, लंबाई कितनी है 106 गुणे चौड़ाई कितनी है प्यारे बच्चों, जो चौड़ाई है वो कितनी है आपकी 10 है, कितनी है 10 है, ठीक, प्लस दो गुणे। अब ध्यान से देखिए, पाई, पाई कॉमन ले लेते हैं यहां से, क्या कर लेते हैं प्यारे बच्चों, पाई यहां से कॉमन लेते हैं, ठीक, पाई का मान चाहो तो आप रख भी दो यहीं पर बाईस बटे सात। अब आर वन, तो आर वन यहां कितना, R dash, sorry R dash आपने बाहर की त्रिज्या माना है प्यारे बच्चों, आर डैश आप बाहर की त्रिज्या माने हो, तो आंतरिक त्रिज्या 30 है और ये 10 बढ़ गया, 30 10 कितना हो गया 40, तो 40 का स्क्वायर माइनस आर, आर कितना है आपका 30 है, 30 का स्क्वायर, ठीक, गुणा कर लेते हैं प्यारे बच्चों, ठीक, ध्यान से गुणा कीजिए। तो प्यारे बच्चों अब हम इन सब का गुणा करेंगे, तो इन सब का गुणा करेंगे तो कितना आएगा, गुणा करेंगे तो इनका आएगा इक्कीस सौ बीस प्लस, ठीक, बाईस दूनी चौवालीस बटे सात, आगे कोष्टक में चालीस का वर्ग करेंगे तो सोलह सौ और तीस का वर्ग करेंगे तो नौ सौ। सोलह सौ में से नौ सौ घटा देंगे प्यारे बच्चों, तो इक्कीस सौ बीस प्लस चौवालीस बटे सात गुणे सोलह में, सोलह में से नौ घटाएंगे तो सात आएगा, आगे डबल जीरो लग जाएगा, ये सौ से कट जाएगा, ठीक, इनका गुणा हो जाएगा तो इक्कीस सौ बीस प्लस चौवालीस सौ जोड़ देंगे तो लास्ट में जीरो, ये दो आ जाएगा, चार एक पाँच, चार दो छह, तो ये आ जाएगा प्यारे बच्चों पूरे पथ का क्षेत्रफल। पथ का क्षेत्रफल कितना आएगा प्यारे बच्चों, पैंसठ सौ बीस सेंटीमीटर वर्ग आएगा। इस प्रकार प्यारे बच्चों आपका जो है ये प्रश्न नंबर आठ भी क्या होता है, कंप्लीट होता है। आप इसका एक स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ठीक प्यारे बच्चों। आज की वीडियो में हम लोग यहीं तक सवालों की चर्चा करते हैं प्यारे बच्चों, क्योंकि आपका जो चैप्टर है, जो सवाल वीडियो है वो काफी लंबी हो जाती है प्यारे बच्चों। वीडियो काफी लंबी होने के कारण आपको देखने में समस्याएं आती है प्यारे बच्चों। तो जो बचे हुए सवाल हैं उनको हम नेक्स्ट वीडियो में सॉल्व करेंगे। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत प्यारे बच्चों। Thank you all dear student.